सारी दुनिया जब सोने की खुदाई कर रही हो, तब आप सोने की खुदाई मत करो, सोने की खुदाई में जो सामान काम में आते हैं वो बेचो, वो बेचो जो सामान काम में आते हैं लो खुदाई में, कर्चु काम में आते हैं, फल्सा काम में आता है, वो पैम वो बेचो, ज आप कंस्रक्शन की मसीने बेच रहे हो इस बात का मतलब है पूरा जगत गरीबी से मर रहा है पूरा जगत बेरोजगारी से त्रस्ट हो रहा है और अगर जिन्दगी में एक बार ठान लिया कि मुझे अमीर बनना है हवाएं बदलने से दिशाएं मत बदल देना शिंका शांकि आने से मच्छर कासने से दिशाएं मत बदल देना चोटा मोटा हिला उटाने से दिशाएं मत बदल देना एक दुनिया बकरी руки भी आपको आपको मेर बकरी में यह इंतरथ है जिब रोड क्रोश करते हैं तो दोनों का नतिज़ा अलग अलग आता है जब बक्रियां रोड क्रोस करती है तो आप और हम सब करते हर जा थोरन बजाते है वो भागती है अपन बजाते है वो भागती है और सेर रोड क्रोस करते था इम बजाते है अपन करते है साइड में ने ले ले साइड में पोरन युखा लिजाएगा तुप चाप दे दे में है तो अब बापू जा रहा है अब बापू जा रहा है होने से पहले हुआ नहीं हो उसको देख सकने की ताकत जिसमें आ गई वो जीवन बदल लेगा अपना बल्ब दुनिया में जला नहीं था जलने से पहले एडिसन ने अपने दिमाग में चला लिया ताज महल बना नहीं था बनने से पहले सहजा ने अपने दिमाग में बना लिया दुनिया की हर तस्वीर जो आज बन चुकी वो पहले कभी न कभी किसी के विजन में किसी के दिमाग में आई थी आपने अगर जिंदकी में अपने आपको करोड़पती देख पा रहे हो तो बनोगे अपने आपको अरत्पती देख पा रहे हो तो बनोगे अपने आपको अगर करोड़पती अरत्पती एक कामियाब एक अमीर और कामियाब परसंद देख पा रहे हो तो दुनिया की कोई ताकत आपको अमीर और कामियाब बनने से रोक नहीं सकती गरीबी एक आदत है ओ ओ ओ ओ भारत में जिस इंसान को गरीबी की लट लग जाए ना उसकी सोच भी उसी फोर्मेशन में चलती है उसकी सारी ताकत इस पे लग जाती है कि मैं इसे मेंटेन केसे कुरूँ मैंने बावदादाओने समपति छोड़ी मिरली में वाला इससे बाहर नहीं जा सकता कौन सी से गरीबी से ये लट लग जाती है उस वक्त मैंने जीवन में लेड़ने लिया था बाइस वर्षी उम्र में मैं गरीबी की लट को स्टोर दूँगा वीडियों से आई हुई गरीबी की रेखा को उड़ा के रख दूँगा और उस ताकत को एक चैनल पे उड़ेर कर इसे उड़ाऊंगा ये संकल भोथ बरस पेले में लिया था जाने अंजाने में अगर अमीर बनने का प्रियास नहीं किया गरीबी की लट लग जाएगी भाई और गरीब सोच एक आदत है इन आदतों का प्रभाव जीवन पर परता है चालीस से असी तक जाने के लिए ताकत लगाने पड़ती है जिसे पाच को लगाने पड़ती है उसका आयू होती है 70 साल लेकिन 30 के उमर में उसको एक तक लिफ आती है नाखोण मुड़ जाते हैं पंक भारी हो जाते हैं चॉंच बेर्ण हो जाती है सिकार नहीं कर सकता, इनसे पकड़ नहीं सकता, यह उद नहीं सकता, दो रास्ते हैं, या तो मर जा, या जिन्दगी में आजा, जा बाज की तरह, तो जाता है, नबबए दिन के प्रोसेस में, चला जाता है पहडों पे, सबसे पहले अपने नाखोनों को तोड़ता है, चोंच को वापस रिफ्रेम करने के लिए, खुशियों को लवरेज करने के लिए शारीरिक सुक चाहिए, शारीरिक मजबूती चाहिए